Hello friends, I am CA Praveen Golchha, Director and Faculty of Excel Educational Institute Raipur. किसी ने बिल्कुल सही कहा है, if you fail to plan you are planning to fail. कई बार हम ये महसूस करते हैं, ये हमको फीडबैक मिलता है बच्चों का कि सर एग्जाम आ गया दो दिन के बाद, लेकिन 30% कोर्स हो नहीं पाया, 40% कोर्स हो नहीं पाया। तो अब एक सवाल है कि ऐसा क्यों हुआ? तो इसका मेन रीजन ये होता है कि हम अपने डे को प्लान नहीं करते, हम अपने पीएल को प्लान नहीं करते। तो ये गलती ना हो, इसके लिए हम अपने स्टूडेंट्स को हमेशा एग्जाम के पहले जो पीएल जब लगती है उस समय कंप्लीट प्लान देते हैं कि आपके पीएल में कौन से दिन आपको कौन सा चैप्टर पढ़ना है। तो इस CA-Foundation की प्लानिंग हम आपके लिए लेकर आए, तो इसको जरूर से यूज कीजिएगा। क्योंकि प्रॉब्लम क्या होता है, हमारा जो माइंड है, अगर आप अपने माइंड को ये इंस्ट्रक्शन देते हैं कि मेरे को एक घंटे में एक पेज पढ़ना है, तो एक घंटे में एक पेज पढ़ेगा। लेकिन आप अगर अपने माइंड को ये इंस्ट्रक्ट करते हैं कि मेरे को 10 मिनट के अंदर एक पेज पढ़ना है, तो वो एक पेज का जो काम है पढ़ने का वो 10 मिनट में भी कर सकता है। तो अगर आप इस प्लान के हिसाब से अगर आप जाएंगे तो एग्जाम के पहले 2 से 3 आपकी Revision भी हो पाएंगे और बड़े कंफर्टेबल तरीके से आप एग्जाम में अपीयर हो पाएंगे। तो ये शेड्यूल मैं स्टार्ट करता हूं। देखिए प्लान कैसा बनाया गया है। आपको दिन में 12 आवर्स का स्टडी प्लान है। तो सीए में आप जानते हैं बेटा, बार पीएल में इतने घंटे तो पढ़ने ही पड़ेंगे। तो अब ये जो प्लान है वो दो ऑप्शन है आपके पास। ऑप्शन 1, अगर आप जल्दी उठ सकते हैं तो आप 6 बजे से अपना स्टडी our चालू कर सकते हैं, या अगर आप मान लीजिए लेट को पढ़ना चाहते हैं तो एक ऑप्शन भी आपके पास, आप 8 बजे से पढ़ना चालू कर सकते हैं। तो दोनों में कोई भी एक ऑप्शन आप ऑप्ट कर सकते हैं। अब ये प्लानिंग कैसे है देखिए, वन बाय वन मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले आप पहला स्लॉट आपका रहेगा 6 टू 9 का, तो 6 बजे से लेके 9 बजे तक का ये पहला स्लॉट, जब आपका जो माइंड है वो एकदम फ्रेश है तो आप चालू कीजिएगा लॉ एंड बीसीआर। और 2 घंटे का जो टाइम है वो आपको लॉ को देना है और 1 घंटे का टाइम आपको बीसीआर का देना है, क्योंकि दोनों मिलकर एक पेपर है, तो सिस्टमेटिकली आपको तैयारी करनी है। अब ये जो हमने प्लान बनाया, ये हमने प्लान बनाया 4 मई 22 से। तो 4 मई से, क्योंकि थर्ड मई से थर्ड मई तक हम लोग, अ, Revision क्लासेस ले रहे हैं, तो 4th से हमारे यहाँ पीएल चालू हो रहा है। तो आप जो भी, अगर आप मान लीजिए 1 मई से प्लान करने करते हैं तो आप उसके अकॉर्डिंगली प्लान तैयार कर लीजिएगा। तो 4 मई को जैसे कि एग्जांपल दे रहा हूं, लॉ का आपको पढ़ना है चैप्टर नंबर 1। अभी जो चैप्टर नंबर 1 है कौन सा है, आईसीएआई का स्टडी मैट में जो चैप्टर 1 है वो चैप्टर 1 रहेगा। और बीसीआर का पार्ट 1, आईसीएआई ने स्टडी मैट में इसको पार्ट 1 दिया तो हमने लिख दिया पार्ट 1। तो आप देख सकते हैं चैप्टर 1, चैप्टर 1 आपको पढ़ना है 4 तारीख, 5 तारीख, 6 तारीख, 7 तारीख, 8 तारीख, 9 तारीख। तो 9 तारीख तक आपका चैप्टर 1 खत्म हो जाना चाहिए। और टाइम क्या रहेगा, आप 6 टू 9, मतलब शुरू के 2 घंटे मान लो 6 टू 8 आप इसको देते हैं और 8 टू 9 इसको देते हैं, तो 6 टू 8 ऐसा 2 घंटे करते करते आपको 9 तारीख तक चैप्टर 1 को कंप्लीट करना है। और वैसे ही आप देख सकते हैं जो बीसीआर है वो आपको 3 दिन में खत्म करना है। तो ये जो टारगेट है टारगेट से फायदा क्या मिलता है, हर दिन आप देखते हो कि मेरा टारगेट पूरा हुआ कि नहीं हुआ। अगर आप बीच में असेस नहीं करोगे ना तो क्या होगा, एग्जाम के दिन में पता चलेगा, एग्जाम के 2 दिन पहले पता चलेगा 30% कोर्स तो बच गया। तो आपको कोर्स को कंप्लीट करने का तरीका यही होता है कि आप टारगेट बेस्ड स्टडी करें। इसके बाद 9 से 10 1 घंटे का ब्रेक है, ठीक है, आप नाश्ता लीजिए, फ्रेश होइए, जो भी, 9 टू 10 एक ब्रेक है। इसके बाद 10 टू 1, नेचुरली ये पहले मैं, मैं भी बात करूं फर्स्ट सेशन से, जो सेकंड वाला ऑप्शन ऑप्ट करना चाहते हैं वो 12 से 3 का इनका शेड्यूल रहेगा, तो 10 से 1। लेकिन अगर आप मेरे से पूछेंगे बेटर ऑप्शन क्या है, तो मैं चाहूंगा कि आप अगर ऑप्शन 1 के हिसाब से तैयारी करेंगे ना तो वो ज्यादा अच्छा होगा, क्योंकि आप जल्दी उठेंगे तो फ्रेश फील करते हैं। तो, अ, रात को जल्दी सोइए, सुबह जल्दी उठिए, वो ये मेरी तरफ से रिकमेंडेशन है, बाकी आपको जो भी सूट करता है। इसके बाद 10 से 1, 3 घंटे का जो टाइम है ये अकाउंट्स का हमने श-, अ, स्लॉट रखा है। तो इसमें मैंने क्या किया है, मैंने टॉपिक वाइज लिखा है, जैसे कंपनी अकाउंट, कंपनी अकाउंट आपको 2 दिन में खत्म करना है, फिर पार्टनरशिप अकाउंट आपको 2 दिन में खत्म करना है, एंड सो ऑन। लेकिन एक बात मैं यहाँ पे बोलना जरूर चाहूंगा कि ये हमने अपने हिसाब से तैयार किया शेड्यूल, लेकिन अगर आपका मान लीजिए कोई टॉपिक ज्यादा वीक है, कोई ज्यादा स्ट्रांग है, तो आप उसको कम ज्यादा अपने अकॉर्डिंगली कर सकते हैं, लेकिन करिएगा जरूर। मतलब ये जो शेड्यूल हमने बनाया ना, उस तरीके को उसको थोड़ा बहुत मॉडिफाई अगर आप करना चाहें, आपको सेम टू सेम आपको अप्लाई करना है वैसा कर लीजिए, कुछ चेंज करना है थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हैं। इसके बाद 2 से 5, फिर ये 1 घंटे का ब्रेक हो गया, लंच ब्रेक हो गया। फिर 2 से 5 हम आपको देने इकोनॉमिक्स का और बीसीके का स्लॉट, तो 2 घंटे आपको इको पढ़ना है और 1 घंटे का बीसीके पढ़ना है। अब, अ, इसके बाद में आखिरी स्लॉट जो है 6 टू 9, 9 बजे रात तक आपका पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, एक दिन का पूरा खत्म हो जाएगा। मैथ्स को हमने दिया आखिरी में, मैथ्स का चैप्टर 1, चैप्टर 2, 4 और 5 तारीख को, एंड सो ऑन। तो ये इस तरीके से ये पूरा का पूरा जो शेड्यूल है ये मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो आप उसका प्रिंट ले लीजिएगा। और अगर आप, अ, रायपुर आना चाहते हैं, अगर आप रायपुर में रहते हैं या आसपास रहते हैं, तो हमारे ऑफिस से ये शेड्यूल आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने 22 मई तक आपका पहला Revision कंप्लीट करवा दिया है। इस शेड्यूल के हिसाब से अगर आप जाएंगे ना तो 22 मई तक पूरा कोर्स कंप्लीट हुआ। इसके बाद Excel में, Excel में 2 मॉक टेस्ट हम लेने वाले हैं, तो कोई भी स्टूडेंट, इंडिया का कोई भी स्टूडेंट इस मॉक टेस्ट को अपीयर कर सकता है। उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक फॉर्म, अ, हम डलवा देंगे, तो उस फॉर्म को फिलअप करके आप मॉ-, मॉक टेस्ट को पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो ये मॉक टेस्ट में देखिए 24 को पहला मॉक टेस्ट होगा, तो 23 को आपको इस मॉक टेस्ट के लिए पीएल है, मतलब 23 मई को 22 तक आपने कोर्स कंप्लीट कर लिया पूरा, 23 को आप मॉक टेस्ट 1 तैयार करेंगे और फिर मॉक टेस्ट अपीयर करना है 24 को। तो ऐसे करके हर मॉक टेस्ट के एक एक दिन पहले आपको हमने पीएल दिया है, आप उसके हिसाब से तैयारी कीजिए, मॉक टेस्ट दीजिए। ओके, then इसके बाद 30 तारीख तक आपका मॉक टेस्ट वन खत्म। मतलब इसका मतलब क्या हुआ कि थर्टीएथ मई तक आपने मॉक टेस्ट के साथ अपना फर्स्ट Revision कंप्लीट किया। इसके बाद नेक्स्ट आते हैं थर्टी फर्स्ट से लेके फिफ्थ तक, ये यहां पर फिर से हमने एक Revision का सेकंड स्लॉट दे दिया। मतलब आप देख सकते हैं छह दिन में अब आपको रिवाइज करना है, तो रिवाइज करते समय सेकंड Revision ही आपका ध्यान रखिएगा, पूरे Revision हंड्रेड परसेंट नहीं कर पाएंगे आप। तो आपको क्या करना है, जब पहली बार Revision कर रहे हैं ना तो उस समय मार्क करके रखिएगा कि कौन कौन सी ऐसी चीजें जो सेकंड Revision में आपको करनी है, नहीं तो सेकंड Revision करते समय आप फिर से सोचोगे कि मेरे को क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। तो ये Planning पहली Revision के समय मार्किंग करनी है कि मेरे को फर्स्ट Revision में क्या क्या चीजों को सेकंड Revision में रिवाइज करना है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो इस तरीके से छह छह दिन में फिर से एक Revision हो गया आपका, ये देख सकते हो आप, ये एक बार और आपने रिवाइज कर दिया। मैं एक बार फिर से आपको ये बोलना चाहता हूं, ये हमने अपने हिसाब से प्लान किया है। अगर मान लीजिए आपका मैथ्स बहुत वीक है, अकाउंट बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो अकाउंट का Revision को कम करके मैथ्स में टाइम बढ़ा दीजिएगा। लेकिन जैसे हमने शेड्यूल बनाया टाइम टू टाइम, वैसे ही आपको भी शेड्यूल बनाना है। इसके बाद अब यहां से देख सकते हैं आप छह तारीख से लेकर तेरह तारीख तक ये हो गया अपना मॉक टेस्ट टू। जी हाँ, और हर दिन के पहले एक प्रिपरेशन का डे है और उसके बाद आपको टेस्ट देना है। तो यहां पर हो गया आपका मॉक टेस्ट नंबर टू, ठीक है। इसके बाद अब ट्वेंटी थर्टींथ मई तक आपका सेकंड मॉक टेस्ट हो चुका है। कितना आप सोच के देखिए, दो मॉक टेस्ट देखने देने के बाद आपका जो तैयारी वो कितनी स्ट्रांग हो जाएगी। लेकिन उसके बावजूद भी आपका जो मेन एग्जाम है वो ट्वेंटी फोर्थ मई को है, ट्वेंटी फोर्थ जून को है, सॉरी थर्टींथ जून तक आपने कोर्स कंप्लीट कर लिया। तो अब चौबीस जून को आपका एग्जाम्स है, तो यहां से लेकर यहां तक अगेन अब कुछ भी कमी रह गई है आपकी तैयारी में, मान लीजिए आपने पास एग्जाम क्वेश्चन नहीं देखा तो वो आप आपके लिए ये टाइम सुटेबल होगा। आप पास एग्जाम क्वेश्चन देखिए, आरटीपीज देखिए, ये पूरा का पूरा टाइम, या आपको और कोई रिवाइज करना है तो जो आपका वीकनेस है वो आप कर लीजिए। हमने इस पीरियड को भी बांट दिया, जैसे हम चाहते हैं कि शुरू के तीन दिन आपने मैथ्स को रिवाइज कर लो, उसके बाद नेक्स्ट दो दिन, नेक्स्ट टू डेज आपका लॉ और बीसीआर का Revision के लिए हो गया, इको बीसीके के लिए अगले दो दिन, और आखिरी के जो तीन दिन है वो Accounts का Revision हो गया। देन अब आपका जो फाइनल एग्जाम्स है ये फाइनल एग्जाम्स आ रही है। तो ये शेड्यूल फॉलो करने से, दो बार मॉक टेस्ट देने से आपको फायदा ही मिलेगा कि जब आप यहां पर मेन एग्जाम देने जाओगे तो आपको ये लगेगा ये काम तो मैं रोज करता हूं, तो इतना बड़ा फायदा आपको मिलने वाला है। आपका टाइम मैनेजमेंट आप सीख जाएंगे, आप जो प्रेशर आता है एग्जाम का वो आप सीख चुके होंगे, क्योंकि दो बार आप ऑलरेडी प्रेशर में, कोई भी काम जब पहली बार करते हैं ना बेटा तब प्रेशर आता है, जब एक बार दो बार कर चुके रहते हैं ना तो प्रेशर तो पहले ही अपन हैंडल करना सीख चुके हैं। तो ये एग्जाम आप बड़े आसानी से क्रैक कर सकते हैं। तो ये शेड्यूल को जरूर से फॉलो कीजिएगा। इसके अलावा कुछ और इंपॉर्टेंट बातें हैं जो मैं फटाफट शेयर कर लेता हूं।
ध्यान रखिएगा दोस्तों, एग्जाम हॉल में जो पहला एग्जाम होता है उसमें हमेशा हमेशा एक से डेढ़ घंटा पहले पहुंचने की हैबिट डालिएगा, क्योंकि अगर आप एंड टाइम या लेट पहुंचेंगे ना तो आप, आपका माइंड काम नहीं करेगा थोड़ी देर तक, तो एक एंग्जाइटी क्रिएट होती है। तो एग्जाम के पहले एग्जाम हॉल में एक से डेढ़ घंटे पहले पहुंचिए ताकि उस जगह से, एटमॉस्फेयर से आपको कंफर्टेबल होना है, यूज टू होना है। इसके बाद आपको admit card, calculator, pen, pencil, scale, sharp eraser, sharpener, ये सब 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 जितनी भी चीजें होती हैं वो एग्जाम के एक दो दिन पहले से आप तैयारी करके रख लीजिएगा। और कभी भी कभी भी दोस्तों अपने पेपर को, जब आप पेपर देकर आएंगे तो बाहर में कभी भी दोस्तों से पेपर का डिस्कशन नहीं कीजिएगा, क्योंकि जब पेपर डिस्कशन करते हैं तो कुछ गलतियां हमारे को भी लगती है, कुछ गलतियां उसको भी लगती है, दोनों टेंशन में आ जाते हैं। तो ये डिस्कशन कभी नहीं करना है। एक बार पूरा पेपर खत्म कर लो आप, 30 मई को आपका एग्जाम खत्म हो जाएगा ना, 30 जून को सॉरी, तो उसके बाद आपको जितना डिस्कस करना है करिए, लेकिन इन बिटवीन एग्जाम्स के दौरान, एग्जाम देने के बाद कभी भी दोस्तों से कोई पेपर डिस्कस नहीं करना है। कई बार ऐसा होता है, मान लीजिए हमारे एक दो क्वेश्चन गलत हो गए, हमको पता चल गया, तो अगला पेपर पे उसका बहुत ही एडवर्स इफेक्ट आता है, हमारे मन में वही वही घूमते रहता है, अरे यार ये मैंने गलत बना लिया, जबकि स्टेप मार्किंग होती है। तो एक पेपर आप बिगाड़ेंगे, एक बिगड़ेगा, दूसरा आप बिगाड़ दोगे, तो ऐसी गलती मत करना। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अपने पास में इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रॉल का पैकेट, वाटर बोतल जरूर से आपको रखना है, ताकि कई बार आ, कुछ एनर्जी की जरूरत है, तो ये सब आप अपने पास रखिएगा। कुछ भी आपको टेंशन है तो ये हमारा ऑफिस का नंबर है, आप हम लोग से भी मिल सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं। और ध्यान रखिएगा पीएल में प्रिपरेशन लीव के दौरान हेल्दी डाइट लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है अपनी हेल्थ को बचा के रखना, क्योंकि अगर हेल्थ खराब हो गई तो बेटा दो चार पांच दिन भी अगर आपका खराब हो गया ना तो आपके ऊपर प्रेशर क्रिएट होगा। तो कम खाइए, हेल्दी खाइए, ये मंत्र को याद रखिएगा। बहुत ओवर ईटिंग एक साथ मत कीजिए, दिन में छोटे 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 अगर आप डाइट लेंगे तो ज्यादा इफेक्टिवनेस रहेगी। मोबाइल और सोशल मीडिया का यूज कृपया करके बंद कर दीजिएगा। दो, दो महीने का, दो महीने का मैटर है, दो महीने के लिए सोशल मीडिया का व्रत रख लीजिए, ज्यादा अच्छा है। या अगर आप देना भी चाहते हैं टाइम तो फिक्स कर लो कि मेरे को ये 10 मिनट है दिन भर का जिसमें मेरे को मोबाइल को हाथ लगाना है। अदरवाइज मैं केवल मोबाइल को यूज भी करूंगा तो एक तो लिमिटेड टाइम के लिए करूंगा, दूसरा अपने पढ़ाई से लेकर कोई मेरे को डिस्कशन करना होगा कभी, वो भी ऐसा नहीं कि दिन भर कभी भी बात करें, वो भी फिक्स कर लो कि मेरे को 10 मिनट पढ़ाई के लिए बात करनी है और ये जो 10 मिनट है इसमें मेरे को एंटरटेन होना है, और हो सके, हो सके तो अवॉइड कीजिएगा तो ज्यादा बेटर है। इसके बाद एग्जाम हॉल में सोशल डिस्टेंसिंग की जो गाइडलाइंस है कोविड की वजह से अगर कोई गाइडलाइन होती है तो उसको जरूर से फॉलो करना है। और अपने साथ आ, जो भी मास्क है, हैंड सैनिटाइजर है, ये जो जो चीज़ें होती है सेफ्टी के लिए वो सब आपको जरूर से मेंटेन करनी है। और कुछ सब्जेक्ट वाइज नोट्स यहाँ पे बना के रखें। आप ध्यान रखना जब भी अकाउंट्स की तैयारी कर रहे हैं आप तो आपको आ, हर चैप्टर से, हर चैप्टर से 4 से 5 क्वेश्चन आपको पूरे फॉर्मेट के साथ अलॉन्ग विथ वर्किंग नोट बनाने की हैबिट डालनी चाहिए। हर चैप्टर से 4-5 क्वेश्चन आप बनाइए, सेलेक्ट कीजिए और वर्किंग नोट जैसे कि एग्जाम दे रहे हैं उस तरीके से बनाइए, तो आपकी प्रैक्टिस अच्छी होगी, फॉर्मेट से आप यूज्ड होंगे। और बाकी जो क्वेश्चन है वो बस आप रफ में भी आप सॉल्व करके देख सकते हैं। लॉ में मैं रिकमेंड करूंगा कि रोज एक क्वेश्चन को, एक क्वेश्चन के आंसर को लिख कर देखने की प्रैक्टिस कीजिए। लॉ में एक बहुत बड़ी समस्या होती है कि how to present the answer, इसमें कई लोग को दिक्कत आती है। तो लॉ के पेपर में इस बात को ध्यान रखना है आपको कि एक, एक क्वेश्चन, अ, लिख के प्रैक्टिस कीजिए। अ, मैथ्स में फॉर्मूला कॉपी बनाइए ताकि वो रिविजन्स में बहुत हेल्पफुल रहती है। बीसीके में चैप्टर थ्री, चैप्टर थ्री जो है ना वो हमने यहाँ पे दिया नहीं। आप देखिए जब आप यहाँ पे देखोगे ना तो चैप्टर 1 आपको मिल जाएगा बीसीके का, चैप्टर 2 मिल जाएगा, चैप्टर 4 मिलेगा, चैप्टर 5। चैप्टर 3 हमने यहाँ से गायब कर दिया। क्यों गायब कर दिया? क्योंकि जो चैप्टर नंबर 3 है वो उसका प्लानिंग ऐसा रखिएगा, चैप्टर 3 में लर्न 5 कंपनी डेली, मतलब डेली आपका एक काम होना चाहिए कि 5 कंपनियों के जो डेटा है वो आपको याद रखना है डेली। मतलब जित-, जितने दिन तक आपका बीसीके चल रहा है हर दिन आपको 5 कंपनियां याद रखनी है। इससे फायदा ये मिलेगा, एक साथ पूरी कंपनियों का लोड आपके ऊपर नहीं आएगा और हर दिन बांट बांट के करेंगे तो आपको याद रखना आसान होगा। इकोनॉमिक्स में जितने भी टफ क्वेश्चंस हैं जो आप Revision करते समय आपको जो क्वेश्चन टफ लग रहे हैं उनको मार्किंग करना है, उसको मार्क करके रखिए ताकि सेकंड Revision और एग्जाम दिन आप उसको कर पाए। और ये एक सबसे इंपॉर्टेंट नोट हमने यहाँ पे लिख के रखा है कि जो जो पेपर्स के जो जो पेपर के सजेस्टेड आंसर्स आईसीएआई की Website पे अवेलेबल है, आरटीपीज आते हैं जैसे अकाउंट्स हो गया, लॉ बीसीआर हो गया, तो लेटेस्ट कम से कम 5 क्वेश्चन पेपर और 5 आरटीपीज ये हर किसी को देख के जाना है। अब एक सवाल है कि देखना कब है, तो इसका आंसर है कि पहले आप कोर्स कंप्लीट कीजिए। कोर्स कंप्लीट होने के बाद जैसे ही आपका कोर्स कंप्लीट होगा, मान लीजिए अकाउंट्स का कोर्स आपने कंप्लीट कर दिया 30 तारीख को फॉर एग्जांपल, तो 1 तारीख को बैठ के उनके पूरे ये जो 5 ग्राम क्वेश्चन पेपर है आरटीपीज देखिए, जिससे आपको ये समझ आएगा कि पूरे पेपर को आप हैंडल कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि ये जो प्लानिंग है ये आपको बहुत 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 फायदा देगी और पहले अटेम्प्ट में आप एग्जाम को क्लियर कर लेंगे। तो इन्हीं बेस्ट विशेस के साथ आ, मैं अपनी बातें कंक्लूड करता हूं। और आपके पास ये वीडियो आया, अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके फ्रेंड तक पहुंचना चाहिए, उसको भी फायदा मिलेगा, तो जितने लोग हो सके उनको ये शेड्यूल पहुंचाइए, फॉरवर्ड कीजिए। Okay, thank you.